नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आप SBI me pan card KYC online कैसे अपडेट कर सकते हैं। तो दोस्तों आपको यहाँ पे दो तरीकों से हम इसका जो ऑनलाइन प्रोसेस है वो करके बताएंगे। एक आपको यहाँ पे नेट बैंकिंग के जरिए आपको बताएंगे और दोस्तों एक आपको यहाँ पे yono SBI के जो एप्लीकेशन है इसके माध्यम से भी है जो इसका जो ऑनलाइन अपडेट करने का प्रोसेस है वो भी आपको इस वीडियो में हम बताएंगे। तो दोस्तों इसके अलावा यदि आप अपना पैन KYC register करना चाहते हो तो दोस्तों आप ब्रांच में विजिट करके भी है जो ऑफलाइन भी करवा सकते हो, जिसमें आपको यहाँ पे एक अपने pan card की फोटोकॉपी सेल्फ अटेस्टेड करके और आपको यहाँ पे बैंक में प्रोवाइड करनी है, उसके द्वारा भी आप है जो अपडेट कर सकते हो। लेकिन दोस्तों इस वीडियो में हम आपको यहाँ पे ऑनलाइन घर बैठे आप है जो पैन KYC कैसे रजिस्टर कर सकते हैं इसका जो पूरा प्रोसेस है वो इस वीडियो में हम बताने जा रहे हैं। तो दोस्तों आगे बढ़ने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बिकॉज आपको यहाँ पे काफ़ी यूजफुल कंटेंट है वो देखने को मिल जाएंगे। दोस्तों चलिए वीडियो को शुरू करते हैं।
तो दोस्तों सबसे पहले आपको अपने मोबाइल में क्रोम ब्राउज़र ओपन कर लेना है और दोस्तों उस ब्राउज़र में आपको अपना जो ऑनलाइन SBI टाइप करना है। तो दोस्तों आपको यहाँ पे जैसे ही आप ऑनलाइन SBI टाइप करोगे तो आप है जो जो SBI के नेट बैंकिंग के पेज पे जो फॉरवर्ड कर दिए जाओगे। तो दोस्तों आप यहाँ पे सबसे पहले जो पर्सनल बैंकिंग का पेज ओपन होएगा इसमें आपको यहाँ पे लॉगिन पे क्लिक करना है। तो दोस्तों जैसे ही आप इसमें यहाँ पे आप यहाँ पे कंटिन्यू टू लॉगिन पे क्लिक करोगे और दोस्तों आपको यहाँ पे सबसे पहले यूज़र नेम और पासवर्ड मांगा जाएगा। उसके बाद में दोस्तों आपको यहाँ पे नीचे जो कैप्चा दिया गया है वो कैप्चा आपको यहाँ पे फिल करना है। दोस्तों मैं आप मैं यूज़र नेम पासवर्ड फिल कर लेता हूँ और उसके बाद में लॉगिन पे क्लिक करते हैं। तो दोस्तों हम सक्सेसफुली लॉगिन कर चुके हैं अपने SBI के जो नेट बैंकिंग में। तो दोस्तों अब आपको यहाँ पे इसमें जो आपको यहाँ पे इसका जो होम पेज है इसका इंटरफेस है वो कुछ इस प्रकार से आपको यहाँ पे नज़र आएगा। तो दोस्तों इसके अंतर्गत आपको यहाँ पे आप यहाँ से भी चेक कर सकते हैं view nominee and PAN detail, यानी आपका pan card है वो पहले से है तो दोस्तों आप यहाँ से अपना नॉमिनी और pan card की डिटेल है वो पहले से चेक कर सकते हो। तो दोस्तों आपको यहाँ पे नया pan card link करने के लिए आपको यहाँ पे नया पैन KYC अपने बैंक में एक्टिवेट करने के लिए आपको यहाँ पे एक ई सर्विसेज का ऑप्शन आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। तो दोस्तों आपको यहाँ पे ई सर्विसेज पे क्लिक करना है। दोस्तों जैसे ही आप ई सर्विसेज पे क्लिक करते हो आपको यहाँ पे नीचे में एक ऑप्शन नज़र आएगा जिसमें आपको यहाँ पे लिखा हुआ आएगा पैन रजिस्ट्रेशन। जो दोस्तों आपको ये ऑप्शन नज़र आ रहा है पैन रजिस्ट्रेशन, इस पे आपको यहाँ पे क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पे क्लिक करते हो आपके सामने यहाँ पे सबसे पहले आपको यहाँ पे प्रोफाइल पासवर्ड मांगा जाएगा। तो दोस्तों आप है जो अपना प्रोफाइल पासवर्ड जो भी है आपको यहाँ पे एंटर कर देना है।
तो दोस्तों प्रोफाइल पासवर्ड एंटर करने के बाद में जैसे ही आप सबमिट करोगे आपको यहाँ पे पैन रजिस्ट्रेशन का ऑप्शन है वो आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। तो दोस्तों इससे इसके अंतर्गत आपको यहाँ पे क्रिएट रिक्वेस्ट और आपको यहाँ पे स्टेटस। तो दोस्तों आप है जो क्रिएट रिक्वेस्ट पे क्लिक करोगे तो दोस्तों आप है जो इसके लिए है वो रिक्वेस्ट कर सकते हो। और दोस्तों स्टेटस पे आप क्लिक करोगे तो आप जो आपका जो भी pan card इसमें एक्टिवेट किया हुआ है, पहले से लिंक किया हुआ है, उसका स्टेटस है वो आप चेक कर सकते हो। तो दोस्तों मेरे यहाँ पे पहले से ऑलरेडी है जो रजिस्टर किया हुआ शो कर रहा है। तो दोस्तों आपको यहाँ पे एक नया ऑप्शन देखने को मिलेगा जिसके अंतर्गत आपको यहाँ पे अपना पैन नंबर एंटर करना है दो बार, न्यू फर्स्ट ऑप्शन में और सेकंड ऑप्शन में कंफर्म के तौर पे। तो दो बार एंटर करने के बाद में आपको यहाँ पे नीचे सबमिट का ऑप्शन मिलेगा, तो आपको यहाँ पे सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक करना है। दोस्तों आपके मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी आएगा, उस ओटीपी के माध्यम से आप है जो ओटीपी एंटर करने के बाद में सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे ही आप सबमिट करते हो दोस्तों आपको यहाँ पे सक्सेसफुली सबमिट कर दिया जाएगा। और दोस्तों आपको यहाँ पे बताया जाएगा कि आपका जो pan card है वो सेवन वर्किंग डेज़ में है, जो सेवन डेज़ के अंदर अंदर आपको यहाँ पे लिंक कर दिया जाएगा। तो दोस्तों इसके अंतर्गत आपको यहाँ पे सात दिन का समय लगता है। तो दोस्तों इस प्रकार से आप इंटरनेट बैंकिंग के ज़रिए है जो अपना pan card registration online कर सकते हैं। तो दोस्तों अब हम बात करते हैं कि आप योनो SBI के जो एप्लीकेशन है उसके माध्यम से कैसे कर सकते हैं। तो दोस्तों यदि आप yono SBI mobile application के माध्यम से यदि आप अपना पैन KYC link करना चाहते हैं तो दोस्तों आपको अपने मोबाइल में जो yono SBI application है इसको डाउनलोड करके और इसको इंस्टॉल करना है और दोस्तों इस एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है। तो दोस्तों इस एप्लीकेशन में आपको यहाँ पे सिंपली लॉगिन हो जाना है। तो दोस्तों मैं इस एप्लीकेशन में लॉगिन हो जाता हूँ और दोस्तों उसके बाद मैं आपको इसका जो प्रोसेस है वो आपको यहाँ पे बताता हूँ। तो दोस्तों सबसे पहले इस एप्लीकेशन में आपको यहाँ पे लॉगिन हो जाना है। लॉगिन होने के बाद में आपको यहाँ पे इस एप्लीकेशन का जो इंटरफेस है वो आपको यहाँ पे कुछ इस प्रकार से नज़र आता है। तो दोस्तों इसके अंतर्गत आपको यहाँ पे थोड़ा सा नीचे स्लाइड करना है और आपको यहाँ पे एक सर्विस रिक्वेस्ट का ऑप्शन नज़र आएगा। तो दोस्तों आपको यहाँ पे सर्विस रिक्वेस्ट पे क्लिक करना है। दोस्तों सर्विस रिक्वेस्ट पे क्लिक करने के बाद में आपको यहाँ पे ऊपर में लेफ्ट में जो प्रोफाइल सेक्शन का जो ऑप्शन है इस पर आपको यहाँ पे क्लिक करना है। तो दोस्तों जैसे ही आप प्रोफाइल सेक्शन पे क्लिक करते हो आपको यहाँ पे सबसे ऊपर में अपना कॉन्टैक्ट नंबर शो करेगा, जिसे आप है जो ब्रांच में जाके ही चेंज कर सकते हो। इसके अलावा आपको यहाँ पे ईमेल आईडी का ऑप्शन मिलेगा, जिसको आप है जो यहाँ पे जो पेंसिल का ऑप्शन दिया गया है यहाँ से है जो ईमेल आईडी भी अपना चेंज कर सकते हो। इसके अलावा नीचे में आपको यहाँ पे पेन लिंक का ऑप्शन दिया गया है। तो दोस्तों आपको यहाँ पे साइड में जो एक पेंसिल का ऑप्शन दिया गया है यहाँ पे आपको क्लिक करना है। पेंसिल के ऑप्शन पे क्लिक करोगे तो आपको यहाँ पे ऐड अथवा अपडेट पेन का ऑप्शन मिलेगा।
आपको यहाँ पे अपना पैन नंबर एंटर करना है और आपको यहाँ पे नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक करना है। नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक करोगे तो आपके मोबाइल नंबर पे एक बार फिर से एक ओटीपी आएगा, वो ओटीपी आपको यहाँ पे एंटर करना है और सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक करना है। दोस्तों जैसे ही आप सबमिट करते हो आपका पैन कार्ड है वो लिंक कर दिया जाएगा विद इन सेवन डेज। तो दोस्तों इस प्रकार से आप अपना पैन कार्ड है वो योनो एसबीआई एप्लीकेशन के माध्यम से भी है जो लिंक कर सकते हैं। तो दोस्तों दोनों तरीक़ों से मैंने आपको बताया कि आप इंटरनेट बैंकिंग के ज़रिए भी कर सकते हैं और योनो एसबीआई के एप्लीकेशन के माध्यम से भी कर सकते हैं। दोस्तों ये दोनों तरीके आप यूज नहीं करते हैं तो दोस्तों आपको यहाँ पे ब्रांच में विजिट करके और आपको यहाँ पे सेल्फ अटेस्टेड कॉपी दे के बैंक में प्रोवाइड करके और फिर आप है जो अपना पैन कार्ड रजिस्टर करवा सकते हैं। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो। वीडियो अच्छा लगा तो दोस्तों वीडियो को लाइक करें और दोस्तों चैनल पर नए हैं तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। दोस्तों मिलते हैं इसी तरह से एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।